नमस्कार, आज हम पालक का हेल्दी और स्वादिष्ट परांठा दो तरीके से बनाएँगे। इसको बनाने के लिए आधा किलो पालक ली है, दो कप गेहूँ का आटा लिया है, अनारदाना आधी छोटी चम्मच, धनिया के बीज आधी छोटी चम्मच, हरी मिर्ची तीन, नमक एक चम्मच या स्वाद अनुसार, तेल पकाने के लिए अदरक एक इंच का टुकड़ा कद्दूकस कर लेंगे उसको। सबसे पहले हमने पालक को लिया, पालक के पत्तियों को अच्छी तरह से साफ कर धो लिया और पालक का सारा पानी हमने निकाल दिया। एक पतीला लेंगे, पतीले में पानी डाल देंगे और पानी में उबाल आने पर उसमें हम पालक को डाल देंगे। पालक डालने के बाद उसको हम थोड़ा सा प्रेस कर देंगे और पाँच से सात मिनट तक हम इसको गर्म पानी में उबाल देंगे ताकि पालक की पत्तियाँ अच्छी तरह से नरम हो जाएं और बीच में हम इसको हिला देंगे। पालक की पत्तियाँ अच्छी तरह से पक गई हैं, सॉफ्ट हो गई हैं। अब हम इसको उतार के पालक को छान लेंगे और पानी को निकाल देंगे। पालक को हम ठंडी होने के लिए रख देंगे। जब पालक ठंडी हो जाएगी तो हम एक ब्लेंडर लेंगे, उसमें पालक डालकर पालक का एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। उसी में हम अदरक डाल देंगे और हरी मिर्ची भी काट कर डाल देंगे। ये भी दोनों अच्छी तरह से पिस जाएगी। हम इनको ऐसे भी काट कर डाल सकते हैं और इसको बिना पानी डाले हम इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। पालक का पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। अब हम एक बाउल लेंगे, बाउल में आटा डाल देंगे। आटा आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नमक डाल देंगे इसमें थोड़ा सा, धनिया के बीज क्रश करके डाल देंगे, इससे इसका स्वाद और बढ़ जाता है। अनारदाना डाल देंगे, ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं खाते हैं तो रहने दीजिए। थोड़ा सा घी डाल देंगे, इससे परांठा जो है नरम हो जाएगा। पालक का अब हम इसमें प्यूरी डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। पहले हम पालक प्यूरी से ही आटे को गूंदेंगे, हमें इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है और एक डो नरम सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे, क्योंकि पालक में अपना ही बहुत पानी है इसमें, इसीलिए हम अलग से पानी नहीं डालेंगे। आटा गूंद कर तैयार हो गया है। थोड़ा सा हाथ पे तेल लगाकर हम पालक को गूंद लेंगे। आटा गूंद कर तैयार हो गया है। ये बहुत ही सॉफ्ट गूंदा है। इसको कपड़े से ढककर 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट देंगे। 15 से 20 मिनट के बाद जो आटा है तैयार हो गया है। इसको थोड़ा सा और गूंद लेंगे और सॉफ्ट आटा हो जाएगा। इससे परांठी और या रोटी बहुत ही अच्छी बनती है। चलिए अब हम परांठा बनाते हैं।
सबसे पहले हम लेयर वाला परांठा बनाएंगे। डो में से गूंदे हुए आटे में से थोड़ा सा आटा लेंगे और उंगलियों की सहायता से, हथेली की सहायता से एक गोल छोटा रोल बना लेंगे और सूखे आटे से हम एक गोल रोटी चपाती की तरह गोला आकार में इसको बेल लेंगे। थोड़ा पतला और जितने बड़े बन सके हम उसको बेल लेंगे। उसके बाद हम इस पे घी या तेल लगा देंगे इसके ऊपर और थोड़ा सा सूखा आटा डाल देंगे। इससे लेयर्स जो हैं बड़ी ही अच्छी बनती है। उसके बाद किनारों से हटाते हुए इसकी परतें, छोटी-छोटी परतें बनाएंगे, इसको फोल्ड करते जाएंगे। कई बच्चे पालक नहीं खाते हैं तो आप उनको इस तरह से परांठा बनाकर दे सकते हैं। एंड वाला पोर्शन भी हम इसको साथ जोड़कर थोड़ा सा फ्लैट करते हुए थोड़ा सा इसको लंबा कर देंगे जितना हो सके। उसके बाद हम इसको गोल शेप में, गोलाकार में इसका आखिरी हिस्से को हम बीच में सेंटर में डालकर हल्का सा दबा देंगे। थोड़ा सा हाथों से दबाते हुए सूखा आटा लगा देंगे और उसके बाद हम परोंठी को बेल लेंगे गोल आकार में। ज़्यादा ना दबाते हुए हल्के हाथों से दबाएंगे ताकि इसके पत्ते जो हैं दबे ना। चलिए अब उधर तवा भी गर्म हो गया है, परांठे को हम तवे पे डाल देंगे। आंच को हम मीडियम रखेंगे और एक दो मिनट के लिए नीचे की साइड से पकाकर इसको पलट देंगे। हल्के हल्के ब्राउन चटके इस पर आ गए हैं। अब हम इसके ऊपर घी या तेल जो भी आप लगाना चाहे लगाकर थोड़ा सा दबाते हुए परांठे को दूसरी साइड से पलट देंगे। इस साइड से भी परांठा जो है हल्का पक गया है और हल्के हाथों से दबा देंगे ताकि परांठा अच्छी तरह से पक जाए। अब इस तरफ भी हम घी लगा देंगे। ये बहुत ही हेल्दी और स्वादिष्ट परांठे बनते हैं। हम इस प्रकार के परांठे बनाकर बच्चों को खिला सकते हैं जो बच्चे पालक नहीं खाते हैं। दोनों तरफ से परांठा क्रिस्पी और अंदर से भी पककर तैयार हो गया है। क्या मज़ेदार अलग अलग परतें परांठे की बनी हुई हैं। अब हम इसको तवे से उतार कर प्लेट में डाल देंगे। अब हम दूसरी तरह से परांठा बनाएंगे। डो में से थोड़ा सा आटा लेंगे और उसको गोलाकार बना देंगे। हल्के हाथों से दबाते हुए सूखे आटे की मदद से हम उसका एक गोल पेड़ा बनाएंगे। उसको थोड़ा फ्लैट कर देंगे और बेलन से हम उसको गोलाकार शेप में परांठे को बेल देंगे। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसको चारों तरफ से फोल्ड करके थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। हल्के हाथों से प्रेस करने के बाद हम सूखे आटे की मदद से हम परांठे को गोलाकार में बेल देंगे।
अब हम इसको तवे पर डाल देंगे। तवा जो है मीडियम हीट पर होना चाहिए। एक दो मिनट हो गया है, ऊपर से इसका कलर चेंज हो गया है और फूल भी गया है बीच में से। अब हम इसको पलट देंगे। इस साइड से ब्राउन चटके आ गए हैं। दोनों तरफ से हम एक जैसा इसको पकाएंगे। अब इसके ऊपर हम घी लगा देंगे और इसको पलट देंगे। इस तरफ से भी घी लगा देंगे और क्रिस्पी और अच्छी तरह से पकने तक हम इसको पकाएंगे। क्या मज़ेदार और फूला फूला क्रिस्पी और अच्छी तरह से पका हुआ पालक का पराठा तैयार हो गया है। इसे आप अचार के साथ, चटनी के साथ, दही के साथ, किसी के साथ भी खाइए, मज़ा लीजिए, आनंद लीजिए। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद, नमस्कार।